राश्ची लोजपा के जिलावपा ध्यक्ष सा आरावधान सभा के प्रभारे रहे मनोज कुमार जहमन ने जदियू का दामन थाम लिया है जदियू में मिलन सा अभिनंदन समारो जदियू जिला ध्यक्ष संजे कुमार शेंग के अधिक्षता में आयुजित की गई जिसमें मनोज कुमार जमन अपने 40 साथियों के साथ जदियुँ में सामिल हुए पुर्म मंतरी सह जदियु के राश्य महासची भगवान सिंग कुश्वाहा, पुर्म विधायक विजेंदर शिंग याद tenure और उपस्तित दल के सैकरो साथियों के समख्चे जिलाद ध्यक्ष संजे कुमार सिंग द्वारा जेदिव के सदसिता दिलाई गई इस मौकें पर पूरो मंत्री भगवान सिंग कुश्वा ने दल में सामिल हुए सभी कारेकरताओं को बधाई देने के साथ साथ मुख्य मंत्री द्वारा चलाई जा रहे योजनाओं पर विस्तार से प्रिकास टाला और इन्हें जन जन तक पहुँचाने का आवान किया पूरे विदाएग विजेंदर सिंग यादों ने दल में सामिल सभी को बथाई देने के साथ थी मुख्य मंत्री द्वारा महिलाओं एवं समाज के सभी वर्गों के लिए चलाई जा रहे योजनाओं पर विस्तार से चर्चा की जिलाद्यक्ष संजे कुमार सिंग ने भी सभी साथियों का स्वागत करते हुए कहा कि मनोज कुमार जमन और उनके साथियों के दल में सामिल होने से दल की मजबूती को बल मिलेगा मनोज कुमार जहमन और युवा जिलाध्यक्ष अविशेक महता ने भी अपनी बातों को रखा इस मौके पर भाजपा के निता धर्मेंदर कुमार गुपता, असीस कुमार और पौन कुमार गुपता ने भी जदियू के सदस्ता ग्रहन की मनोज कुमार जहमन के साथ जदियू के सदस्ता ग्रहन करने वालों में लोजपा के प्रखंड अध्यक्ष अवकाश कुमार नवल कुमार, सुरज कुमार, बबलु कुमार, हरियों कुमार, इंदरजीत कुमार, चंदन कुमार, दिनेश कुमार, सहित कई लोग थे मैं सब लोगों को अपने तरफ से धन्यबाद देना चाहता हूँ और यह प्रक्रिया हम लोग उन्हें शुरू किया था 15-20 दिन पहले बराबर नितीश कुमार जी को तारीफ करते थे कि मानियए नितीश कुमार जी ने बिहार में बहुत बदलाव किये हैं बिहार की सुर्ण बदल दिया है तो नितीश कुमार के काम से बहुत परभावित है तो हम लोगों ने उनको सलाह दिया था जब नितीश कुमार के काम पसंद है तो मैं समस्ता उनके दल में आपको सामिल होना चाहिए और दल में सामिल हो करके नितीश कुमार जीने जो कार्ज कर रहे हैं उनको जनता के परचारित करना चाहिए और काम करना चाहिए शामती बन गई आज का अलिक बन开न त्रव मैं अपने तरव से पाथी के तरव सरे और पारिक के राष्टिय जनर्नल सिक्रेटी होने के नाते पूरी होग मैं उनको बहुत भी धनंवात देता हूं और बहुत बहुत विश्वास करता हूं को उनको आने से आरा सहर में और आरा सहर के अगल बगल बाटी का विस्तार होगा बहुत सारे लोग जुड़ेंगे और उनके साथ लोग भी है काम सबको साथी लोग को बढ़ाई देते हैं आए मिल जूलकर के एक नया विहार एक कई लोग अभी और आने वाला है हम लोग के दल में हम जब से आये हैं सिर्भवाण जी भी आये सब लोग आया पूरा डल टूट रहा है और इंडिया जो बना है नया महागटबंधन समझे इसको तो पूरा देश में लहर चल रहा है कोई राजियों में इसका अभी जो अब परधान मंत्री का चुनाव तो नितीज जी कई बार बोले है कि हम काली भाजपा के विरोध में हम सब विरोधी को एक कर रहे हैं कौन बनेगा परधान मंत्री कोई हम कंडिरेट नहीं है और तेजस्वी जी भी बोले है तो उसका तो बाद में फैसरा होगा और चौबिस में 80-20 का लराई है इसमें कोई ठिकने वाला नहीं है नहीं तो आप होट जो लिजे राज़त जेदिव माले कांग्रेस और कोई दल CPI-CPM इस दल में जो जुड़ा है तो पूरा समझे 80-20 असी की आप बाक कर रहे हैं लेकिन जातिय जन्याणा की रेपोर्ट कें। आने के बार लगतार कई जाती के न kicking और जाती के पड़ार घ्रषा में जाए बार जाती नहीं लुगा तो होते रहता है, सब आपना देगा देगा दरफास फिर से जाच होगा उसका लेकीन जाती है, जाती है जन्यगान्या कोई आया है। हम्यमेमेले है। हम भी दस्कत किया है उसके कागजपत। और अपना ड्रामा करता है लो बाहना बाजी करता है लो कि हमारे पास कोई आया ही नहीं है अब आशी पीच के लागाई मैं नहीं समझ रहे हैं कई पाटिया ये खो गया बाट पाके लिए क्या कर लेगा और जो दो चार उसका गटबंदन में लोग है उसका भोट कहा है जमन जी और उनके सेकड़ो साथियों ने जनता दलिव की सदस्ता गरहन की है सरकार की नीती और दल की नीती में अपना आस्था व्यक्त किया है और सदस्ता लिया है मैं इनके और इनके शाथियों को इस दल में उजवल भविश्य की कामना करता हूं और इनके आने से दल को मजबूती मिलेगे। अपने नए पाठी जद्यू ग्रहन करने के उपलक्ष में। जद्यू में हमारे मान्निय मुख मंत्री जी जो हाँ नितिश कुमार जी शाथ निश्चर अभी आप लोग नाटा के माध्यम से दिखाये हमने। नाटा के माध्यम से आप लोग देखे, पूरा देखे, कि अग्रफोर जो है नितिश कुमार जी आगे बढ़ रहा हूं और देश को हम लोग को आगे बढ़ाने के काम कर रहा हूं जिसके चलते में उन पर भरोसा किया और जदिश्चर यूएं किया। अगर है तो उसको प्यति नाम करेंगे। इस्कुट्मिन न कराएंगे उस उन्हें जो हा कि आप पाटी के जोहां आपके भी एति हैं विधायक हां तो उसको आप एति करा लिजिये चर्चा करा लिजिये चर्चा सहीं एति होगा क्या माना जाए फिर से लोग कुछ से में करान साथ देगा नितिस्कारा दम देगा